आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए, बीएससी, बीकॉम के फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के जो भी छात्र हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वीडियो इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि आप सभी को मालूम होना चाहिए कि हर सेमेस्टर में एक अनिवार्य प्रश्न पत्र Co-curricular सब्जेक्ट होता है, ठीक है, उसकी परीक्षा आपको देनी ही देनी होती है और वो परीक्षा ओ एम आर सीट यानी कि ऑब्जेक्टिव बेस पे होती है, यानी कि कुछ इस प्रकार एक क्वेश्चन रहता है, चार ऑप्शन रहते हैं, जो सही रहता है उससे आप लोगों को मतलब कि टिक करना होता है, ठीक है। ये अनिवार्य प्रश्न पत्र होता है, ठीक है, और ये सभी यूनिवर्सिटियों में होता है, जिसका नाम है फर्स्ट सेमेस्टर में होता है, जिसका नाम है food nutrition and hygiene, ठीक है। जो नए छात्र आए हैं उनको जरूर जानना चाहिए, इसका नाम है जो प्रश्न पत्र है जो अनिवार्य, इसका नाम है food nutrition and hygiene, ये जरूरी प्रश्न पत्र होता है। तो इसी से जुड़े क्वेश्चन एंड आंसर बताएंगे इस वीडियो में, काफ़ी हेल्पफुल वीडियो होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। आज की इस वीडियो का पहला भैया क्वेश्चन कि कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है इन विटामिनों में से, ठीक है। तो चलिए कई सारे ऑप्शन हैं, जो सही है उसको आपको कमेंट में जरूर बताना अगर आपको मालूम है तो, ठीक है। तो इन ऑप्शनों में से जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, vitamin C जो है वो एक घुलनशील है जल में, ठीक है, ध्यान रखेंगे विटामिन सी। क्लियर। दूसरा क्वेश्चन है कि अनाज के अंकुर में भोजन का कौन सा तत्व पाया जाता है? जो आप लोग अनाज, दाल, चावल, ठीक है, रोटी, ये सब जो मतलब कि इसमें जो अनाज से ही बनता है, ठीक है, ये सब चीज़ें पूरा मटेरियल, तो इनके अंकुर में भोजन का कौन सा तत्व पाया जाता है, कौन सा एलिमेंट्स है वो पाया जाता है? तो कई सारे ऑप्शन हैं, इन ऑप्शनों में से जो सही है वो हो जाएगा बी नंबर। इन सभी में जो पाया जाता है तत्व उसका नाम है विटामिन बी, याद रखेंगे विटामिन बी। अगला क्वेश्चन है कि विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ए जो है इसकी कमी होने पर कौन सा रोग हो जाता है इंसान को? खुजली हो जाती है, रतौंधी हो जाती है, फिर दांत में पीड़ा हो जाती है या फिर अतिसार हो जाता है। तो आपके जानकारी के लिए बता दें विटामिन ए की कमी से जो रोग होता है वो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए अगर यदि आपको मालूम है तो, ठीक है। विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी, ठीक है, बी नंबर सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भाई विटामिन सी में क्या पाया जाता है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो विटामिन में इन ऑप्शनों में से जो पाया जाता है, ठीक है, विटामिन सी पाया जाता है, ठीक है, आंवले में, आंवले में विटामिन सी पाया जाता है, याद रखेंगे, सही उत्तर हो जाएगा कौन सा, बी नंबर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? यहाँ पर कई सारे ऑप्शन देंगे, जो सही उसको आपको टिक करना होगा जब आपको एम आर सीट मिलेगी। हालांकि पूरा दिशा निर्देश आपको वहां पर बताया जाएगा जब आपके एग्जाम होंगे, ठीक है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है। अगला क्वेश्चन है कि वसा में घुलनशील विटामिन है, यानी कि वसा में जो घुल जाती है वो विटामिन में से कौन सी है, इन ऑप्शनों में से उस विटामिन का नाम है विटामिन ए। याद रखेंगे, वसा में घुलनशील विटामिन ए है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड भी है, तो ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न कह रहा है कि विटामिन ए सर्वाधिक आवश्यक है, मतलब जो विटामिन ए है वो किस चीज़ के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है, ठीक है। हड्डियों के लिए ज़रूरी होता है, या फिर जो मांसपेशियां होती हैं बॉडी में उसके लिए ज़रूरी होता है, या फिर आंखों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, या रक्त यानी कि जो ब्लड होता है उसके निर्माण के लिए ज़रूरी होता है, उसी से विटामिन ए उसमें निर्माण में सहायक है, ठीक है। तो विटामिन ए जो सर्वाधिक सबसे ज़्यादा आवश्यक है किस चीज़ के लिए, इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा विटामिन ए जो है वो सर्वाधिक आवश्यक है आंखों के लिए, सही उत्तर हो जाएगा सी नंबर, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि विटामिन सॉरी किस विटामिन की कमी के कारण शरीर में रक्त बहने की दशा में थक्का बनने की क्रिया मंद हो जाती, मतलब धीरे हो जाती है। रक्त मतलब आप ब्लड आप लोग समझ समझते ही हैं। बहने की जो कंडीशन होती है, जो बहता है उसमें थक्का है, तब रुक रुक के एक तरीके से, ठीक है, जमा होता है टाइप का, बनने की क्रिया मंद हो जाती है। और किस कमी से होता है, कौन सी विटामिन है भैया, तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं। तो ये जो समस्या होती है वो विटामिन के की वजह से होती है। कौन से विटामिन, विटामिन के होता है, इसकी कमी से ये समस्या होती है, ठीक। अगला प्रश्न है कि रिकेटी रोजरी किस रोग का लक्षण है? रिकेटी रोजरी किस रोग का लक्षण है? तो इन ऑप्शनों में से जो सही उत्तर है वो आपको सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो जो रोटरी रिकेटरी रोजगी रोग है ये अस्थि विकृत का लक्षण है, यानी कि इसका जो आ, मेन रोग होता है, ठीक है, ये अस्थि विकृत का, ठीक है, लक्षण है। क्लियर। अगला प्रश्न है कि विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन जो सी होती है, अगर ये आपके शरीर में पर्याप्त नहीं है या फिर आप ऐसी चीज़ नहीं खा रहे जिसमें विटामिन सी पाई जाती है, तो कौन सा आपको रोग हो जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पर हो जाएगा अस्कर्वी रोग, ठीक है, क्या हो जाएगा, अस्कर्वी रोग। अब आपको जानकारी के लिए बता दें कि अस्कर्वी, अस्कर्वी रोग एक होता है, मान लीजिए कि आप हर इंसान में जब मान लीजिए कि जो दांत होते हैं जिनको आप लोग मस, दांत के नीचे मसूड़ बोलते हैं, नहीं मसूड़ दांत में, ठीक है, तो उसके नीचे हल्का हल्का ब्लीडिंग होने लगती है, ठीक है, तो उसको ही बोलते हैं अस्कर्वी रोग। तो जो अस्कर्वी रोग है वो विटामिन सी की कमी से होता है, और विटामिन सी का दूसरा नाम अस्कर्वी है, और अस्कर्वी का भी दूसरा नाम विटामिन सी है, ठीक है। ये इसी की कमी से समस्या या फिर प्रॉब्लम ये हो जाती है। ये ये ज़्यादातर जो मुख होता है इसमें दांत के नीचे मसूड़ में ब्लड निकलने लगता है, तो यही वो रोग है स्कर्वी। क्लियर, इसी की वजह से होता है। अगला है कि कार्बोहाइड्रेट किन तत्व से मिलकर बना होता है?
तो कार्बोहाइड्रेट जो है वो किन तत्वों से मिलकर बना होता है वो आपको बताना है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है carbon di carbon hydrogen, nitrogen, oxygen या फिर कार्बन हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन। तो जो कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो कुछ तत्व होते हैं उनसे मिलकर बना होता है। पहला तो कार्बन, फिर हाइड्रोजन, फिर ऑक्सीजन। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कौन सा हो जाएगा? सी नंबर, ठीक है, इन तत्वों से मिलकर बना होता है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है भैया कि एक ग्राम प्रोटीन से कितनी एनर्जी मिलती है। मान लीजिए एक ग्राम आप प्रोटीन ले रहे हैं तो उसमें कितनी एनर्जी आपको मिलेगी। तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन देगी, इनमें सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि फोर पॉइंट वन कैलोरी, ठीक है, क्लियर। दूसरा क्वेश्चन है कि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में कितनी ऊर्जा मिलती है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा फोर पॉइंट वन कैलोरी, ठीक है, ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि कार्बोहाइड्रेट प्राप्त के प्रमुख स्रोत कौन है, यानी कि कार्बोहाइड्रेट जो प्राप्त किया जाता है वो कौन-कौन से चीज़ों से प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। चीनी से यानी शक्कर से, गुड़ से, शकरकंद से, उपयुक्त में से सभी थे। कार्बोहाइड्रेट जो जिससे प्राप्त किया जाता है, जिसमें मिलता है, ठीक है, वो उसका मुख्य स्रोत है, ध्यान रखेंगे वो, यानी कि मीठे चीज़ से, शकरकंद से भी, गुड़ से भी और शक्कर से यानी चीनी से भी, इसलिए सही उत्तर डी नंबर हो जाएगा। अगला है कि एक जटिल कार्बोज है कौन सा इन ऑप्शनों में से, तो एक जो जटिल यानी कि कॉम्प्लेक्स जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है, वो है सेल्यूलोज। क्या है? सेल्यूलोज। ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट की कमी से ए, मतलब मोटापा बढ़ता है, फिर चर्बी अधिक हो जाती है, फिर कमजोरी आती है, यानी कि जब कार्बोहाइड्रेट बॉडी में कम होता है तो उसमें कौन सी समस्या उत्पन्न होती है, ठीक है। तो सिंपल सा इसका उत्तर लिख देंगे कि वहाँ पर कमजोरी ना, वीकनेस आने लगती है, ठीक है, कमजोरी। अगला कि सभी स्तनधारियों के दूध में उपस्थित रहता है, यानी कि जिन भी स्तनधारियों पे दूध निकलता है उसमें क्या उपस्थित रहता है, ठीक है, लैक्टोज या फिर हेक्सट्रेन या फिर स्टार्च या फिर पैक्टिन, ठीक है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें उसमें सब में जहाँ से भी जिन स्तनधारियों से दूध मिलता है या उपस्थित है उनमें लैक्टोज पाया जाता है, ठीक है, दूध में रहता है वो क्या रहता है, लैक्टोज रहता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि चाहे आपका वो गाय हो, चाहे भैंस हो, चाहे बकरी हो, ठीक है, सब में। अगला क्वेश्चन है कि सरलतम शर्करा होती है ग्लूकोज, सुक्रोज, मोल्टोस या फिर लैक्टोज। तो सरलतम शर्करा जो है इन ऑप्शनों में से वो है ग्लूकोज, ए नंबर सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि पेक्टिन पाया जाता है किसमें, तो जो पेक्टिन है याद रखेंगे ये पके हुए फलों में पाया जाता है, याद रखेंगे पेक्टिन जो है वो जो पक जाते हैं फल उसमें पाया जाता है, ठीक है, जैसे कि आम हो गए, पपीता हो गए, ठीक, इस तरह।
और अगला क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट को शर्करा इकाइयों की दृष्टि से कितने वर्गों में डिवाइड किया गया है, फिर कितने वर्गों में विभाजित किया गया है। तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे, ये जो डिवाइड किया गया है ये तीन भागों में डिवाइड किया गया है, बी नंबर सही उत्तर होगा, ठीक है। अगला है कि इनमें से कार्बोहाइड्रेट प्राप्त का प्रमुख साधन नहीं है कौन सा, ठीक है, तो कौन सा नहीं है, तो दिए गए आपको कई सारे ऑप्शन है, तो इसमें से भाई ऊपर मैंने क्वेश्चन बताया था, यही क्वेश्चन था, वहाँ पर ये था कि नहीं नहीं था, मतलब कि कौन कौन से साधन है, तो आपने वहाँ पर गुड़ चीनी वाला ऑप्शन क्लिक किया था, ठीक है। और यहाँ पर कह रहा है कि साधन नहीं है तो वो दूध है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर, क्योंकि ये जो है वो कार्बोहाइड्रेट प्राप्त करने का साधन नहीं है दूध, ठीक है, बाकी सब हैं। अगला है कि निम्न में से कार्बोहाइड्रेट प्राप्त के साधन हैं, ठीक है, तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन देगी, इनमें जो सही उत्तर वो आपको बताना होगा। इन ऑप्शनों में से मान लीजिए कि हम जानते हैं कि ये ये है, लेकिन आप लोग कहेंगे कि ये इसमें सर आपने ये बताया, इसमें ये बता रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन दिए जा, जा रहे हैं इनको आपको ध्यान में रख के उत्तर देना है, ठीक है, कि इन ऑप्शनों में से कौन सा सही होगा, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर उपयुक्त में से सी, सॉरी डी नंबर, उपयुक्त में से सभी, डी नंबर सही उत्तर होगा, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पके हुए मीठे फल, शहद, शकरकंद, गन्ना, शलजम आदि कौन सी शर्करा की साधन है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ये सब हैं ग्लूकोज, ठीक है, शर्करा के साधन, याद रखेंगे, ए नंबर सही उत्तर होगा इन ऑप्शनों में से। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख कार्य क्या है। जो कार्बोहाइड्रेट होता है इसका मुख्य कार्य क्या होता है शरीर के, जो शरीर होता है इंसान का, उसमें वो आपको बताना है। तो इसका जो मुख्य कार्य होता है ना, वो शरीर में जो एनर्जी होती है, ठीक है, एवं शक्ति होती है, उसको उत्पन्न करना, ताकि इंसान कुछ आगे कर पाए, ठीक है, और इंसान चल पाए, उठ पाए, कोई काम कर पाए, ठीक है। तो इसका जो मुख्य कार्य होता है कार्बोहाइड्रेट का मनुष्य के शरीर में, वो यही होता है कि इसमें ऊर्जा दिया जाता है, ठीक है, इसके माध्यम से, और ये शक्ति उत्पन्न करने का काम करता है बॉडी में, ठीक, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुक्रोज की प्राप्ति का साधन कौन सा है। सुक्रोज कहाँ कहाँ से प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। तो जो सुक्रोज है याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये प्राप्त किया जा सकता है चुकंदर से, गन्ना से, पके हुए फल से और सूखे मेवा से भी, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा, याद रखेंगे, सही नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि ये सभी से प्राप्त किया जाता है, इसलिए सही उत्तर डी होगा इनमें से सभी। अगला है कि कार्बोहाइड्रेट के संगठन का निम्न में से कौन सा अंग नहीं है, ठीक है। इन ऑप्शनों में से जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा डी नंबर, नाइट्रोजन में अंग नहीं है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि स्टार्च की प्राप्ति का साधन कौन सा है। तो स्टार्च की जो प्राप्त है वो कहाँ कहाँ पे की जा सकती है, ठीक है, इन ऑप्शनों में से वो प्राप्त की जा सकती है जड़ एवं बीजों से, सही उत्तर इसका बी, बी नंबर हो जाएगा। कोई चीज़ की जड़ है, ठीक है, या फिर किसी चीज़ की बीज होती है, ठीक है, जो बोया जाता है।
उससे प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि कद्दू में बीज होता है, यानी कि आम में बीज होता है, टमाटर में बीज होता है, यानी कि बहुत सारे जिसमें बीज पाई जाती हो, ठीक है, उनसे प्राप्त किया जाता है। और अगला प्रश्न है कि पेड़ पौधों के हरे पत्तों में एक विशेष पदार्थ पाया जाता है, उसे क्या कहते हैं? यानी कि जो पौधे होते हैं, जो पेड़ होते हैं, आप देखते हैं जो में हरे पत्ते रहते हैं ना, उसमें एक विशेष प्रकार का पदार्थ पाया जाता है, ठीक है, उसको आम बात में क्या बोलते हैं, ठीक है, ऐसे नॉर्मली क्या बोलते हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ध्यान रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वो है क्लोरोफिल। याद रखेंगे क्लोरोफिल बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला कि वह कौन सी शर्करा है जिसका मनुष्य शरीर में पोषण के रूप में महत्व नहीं है, ठीक है, तो वो है स्लूकोज, ठीक है, क्या है? स्लूकोज, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट प्राप्त के शर्करा युक्त पदार्थ है, इन ऑप्शनों में से कौन सा पदार्थ है? तो वो है शक्कर, ठीक है। चलिए ध्यान से क्वेश्चन का उत्तर पढ़ा करिए ताकि आपको हेल्प मिले आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है कि भाई प्रोटीन का प्रमुख कार्य क्या होता है? तो सभी आप लोग जानते हैं, इसमें क्यों बताने की आवश्यकता नहीं कि ये हार्ड लेवल क्वेश्चन है। नॉर्मली आप सभी जानते हैं कि प्रोटीन का कार्य क्या होता है। तो प्रोटीन का कार्य होता है शरीर के कोषों व पाचक रस हार्मोन्स का निर्माण करना। सही उत्तर ए हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट का स्टार्च युक्त पदार्थ है इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो वो है बाजरा। नाम तो सुना ही होगा ना, चलिए पुराने लोग तो जानते हैं, आप नए हैं शायद ना जानते हो तो गूगल कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि दोहरी शर्करा कहते हैं किस चीज़ को? दोहरी शर्करा, तो दोहरी शर्करा कहते हैं सुक्रोज, माल्टोस, लैक्टोस को, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर। ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भाई सामान्य तौर पर रक्त में ग्लूकोज की मात्रा होती है कितनी होती है सामान्य तौर पे, ठीक है, याद रखेंगे बहुत ही हाई लेवल का कॉमन क्वेश्चन है, जो सामान्य होता है बहुत ही हाई लेवल का, आप लोग कमेंट में बताइए यदि आपको मालूम है तो। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, 100 से 80, ठीक है, एम जी एल प्रति, ठीक है। एम, एम जानकारी के लिए बता दें यदि ये ऑप्शन ना आए, ठीक है, यहाँ पर कोई दूसरा ऑप्शन हो, ठीक है, या फिर हो जाए कि मान लीजिए यहाँ पर आपको दिख जाए सात सौ से आठ सौ, ठीक है, सात सौ से आठ सौ, तो आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट करते ए नंबर, ठीक है, सत्तर से नब्बे, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। बेसिकली बताया जाता है नब्बे से सौ, कहीं कहीं पर सत्तर से सौ, लेकिन ये आप लोग मान के चलिए अस्सी से सौ तक, ठीक है, ये मात्रा पाई जाती है। अगला प्रश्न भैया कह रहा कि इन ऑप्शनों में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट का अच्छा स्रोत है, ठीक है, तो फल, अनाज, सब्जियां, दूध, अगर आप ये खाते हैं तो इसमें कार्बोहाइड्रेट जो है वो अच्छी मात्रा में पाया जाता है। अगर आपको इसकी समस्या है तो आप इस चीज़ को ज़्यादा मतलब खाने में यूज करिए आप सभी, ठीक है, सी नंबर सही उत्तर होगा।
अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा शरीर के लिए कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख कार्य है? ठीक है, कौन सा प्रमुख कार्य है आपको बताना है, बहुत महत्वपूर्ण है। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाए शरीर को ऊर्जा प्रदान करना इन ऑप्शनों में से, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन कि वनस्पतियों में विद्यमान क्लोरोफिल में, सॉरी वनस्पतियों में यानी कि जिस हाँ जो पेड़ पौधे होते हैं उसमें विद्यमान क्लोरोफिल से कार्बोहाइड्रेट का निर्माण किस क्रिया द्वारा होता है? ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। वो होता है प्रकाश संश्लेषण द्वारा, यानी कि जब प्रकाश आता है तो उससे होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट का वर्ग है? ठीक है, तो वो वर्ग है, ठीक है, पॉलीसैकेरोराइड्स और डाइसैकेराइड्स, मोनोसैकेराइड्स, ये सभी वर्ग हैं, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा, याद रखेंगे इनमें से सभी। अगला है कि पचे हुए कार्बोहाइड्रेट का अवशोषण शरीर के किस अंग में होता है? ठीक है, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, याद रखेंगे। ये होता है छोटी आंत में, जो पेट में होती है ना छोटी आंत बड़ी आंत, तो इसमें होता है छोटी आंत में ये प्रोसेस होता है। अगला है कि इनमें से या फिर निम्न में से किसे कार्बोहाइड्रेट की सरलता इकाई माना जाता है? ठीक है, तो जिसको सरलता इकाई माना जाता है उसका नाम है मोनोसैक्रोराइड्स। क्या है? मोनोसैक्रोराइड्स, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि निम्न में से कौन सा आहार में कार्बोहाइड्रेट की अधिकता का परिणाम है? ठीक है, जब अधिकता हो जाती है तो क्या हो जाता है? ज़्यादा हो जाता है कार्बोहाइड्रेट। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, वहाँ पर मोटापा आ जाएगा, शरीर में शिथिल हो जाएगा, मांसपेशियों की कार्य क्षमता घट जाना, इसलिए सही उत्तर डी नंबर हो जाएगा। ये सभी समस्याएं हो जाती हैं, ठीक। अगला प्रश्न है कि कार्बोहाइड्रेट के पाचन के बाद अतिरिक्त ग्लूकोज, ठीक है, ग्लाइकोजन में निम्न में से किस हार्मोन की उपस्थिति में होता है? ठीक है, तो वो होता है थायरेक्सिन के उपस्थित में, ए नंबर सही उत्तर हो जाएगा। वसा किससे बनता है? ध्यान रखेंगे, वसा जो है वो बनता है कार्बन डाई सॉरी कार्बन से बनता है, हाइड्रोजन से बनता है, ऑक्सीजन से बनता है। याद रखेंगे जो वसा है वो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से बनता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। अगला भैया प्रश्न कह रहा है कि वसा शरीर में किस रूप में जमा रहता है? ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए। जो वसा है वो शरीर में जो जमा रहता है वो एडिपोज टिश्यू के नीचे फैटी एसिड तथा ग्लिसरीन के रूप में जमा रहता है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि एक ग्राम वसा में कितनी ऊर्जा मिलती है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। जो एक ग्राम वसा में जो ऊर्जा मिलती है वो मिलती है 9.1 कैलोरी, याद रखेंगे। सी नंबर सही उत्तर हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में करीब करीब हमने 50 क्वेश्चन से एबव एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन जाने और उसका उत्तर जाना, जो कि आपके एग्जाम के लिए कुछ ना कुछ इसमें से महत्वपूर्ण है, जो कि आएंगे ही आएंगे। इसी तरह तैयारी करते रहिए। हम आप लोगों के लिए 100 क्वेश्चन वाली सीरीज जल्दी लेकर आने वाले हैं। कमेंट में कोई क्वेश्चन तो ज़रूर पूछिएगा। जय हिंद।